नमस्कार किसान भाइयों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल korbakhetibadi में। हम आपके लिए आज लेकर आए हैं कि अगर आप dhan ki fasal लेते हैं, धान की खेती करते हैं और उसमें खरपतवार बहुत ही ज़्यादा उग आ रहे हैं, तो आप ऐसा क्या करें कि आपके धान की फसल में कम से कम खरपतवार उगे। तो हम आपको बताते हैं मेरे किसान भाइयों कि आप धान की फसल में ऐसा कौन सा खरपतवार नाशक का इस्तेमाल करें और कब करें कि आपके खेत की फसल में खरपतवार ना उगे। तो मेरे किसान भाइयों, जैसा कि आप देख रहे हैं ये धान की खेती है और इसमें अभी हल्का-हल्का पानी खेत में भरा हुआ है, जिसको लगभग धान की फसल की बुआई को पंद्रह दिन हो चुका है। तो इस समय मैं इसमें खरपतवार नाशक दवाई इस्तेमाल करूंगा, जिसका नाम है साथी। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। अगर हमारे धान जो है पंद्रह से बीस रोज के हो गए हों या फिर उससे कम हैं और आपके खेत में हल्का सा पानी का भराव है, तो आप चाहें तो साथी नाम का एक पाउडर आता है जो आसानी से मार्केट में मिल जाती है, उसे आप पंप के साथ स्प्रेयर कर सकते हैं। छिड़काव करने से क्या हो, होगा कि आपके खेत में धान को छोड़कर जितने भी खरपतवार हैं वो सभी नष्ट हो जाएंगे और जो बड़े खरपतवार हैं वो तो नष्ट नहीं होंगे, पर छोटे-छोटे जो खरपतवार हैं वही नष्ट होंगे और आने वाले दो महीनों तक आपके खेत में खरपतवार उगने नहीं देंगे। तो आपको यही फ़ायदा मिलेगा साथी नाम का खरपतवार नाशक इस्तेमाल करने से। मैं इस खरपतवार नाशक साथी जिसका नाम है उसको लगभग पाँच साल से अपने खेत में इस्तेमाल करते आ रहा हूँ। अगर आपके खेत में पानी, पानी का भराव नहीं है तो आप स्प्रे से छिड़काव ना करें, आप थोड़ा रुक जाइए, इंतज़ार कीजिए। फिर आप चाहें तो बयासी के बाद में यूरिया खाद के साथ में मिला लें या फिर डीएपी के साथ में मिलाकर या फिर पोटास के साथ में मिलाकर आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी दवाई छिड़काव नहीं करना है, ना ही डीएपी, पोटास, यूरिया, तो आप इसे बालू के साथ डालकर छिड़काव कर सकते हैं या फिर स्प्रेयर में आप छिड़काव कर सकते हैं, जिसका रिजल्ट आपको मात्र सप्ताह भर के अंदर में देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, मैं साथी नाम का जो खरपतवार नाशक है उसका कोई प्रचार नहीं कर रहा हूँ, और ना ही कंपनी मुझे प्रचार करने के लिए कहा है। ये तो बस मैं अपने अनुभव को आपको बता रहा हूँ कि साथी नाम का जो खरपतवार नाशक है उसको मैं पिछले पाँच वर्षों से इस्तेमाल करते आ रहा हूँ, जिसका रिजल्ट बहुत ही बहुत ही शानदार है। और आप भी करें, जिससे आप लोगों को ये खरपतवार का प्रॉब्लम ना जाए, निंदाई कोड़ाई में आप लोगों का पैसा ज़्यादा खर्चा ना लगे और कम पैसे में अधिक से अधिक लाभ ले सकते हैं। तो आप देखेंगे कि ये हमारा खेत का फसल है। इसी खेत में मैं और इसके साथ मेरे सभी खेत में मैं साथी का छिड़काव हर साल करता हूँ। और जो मेरे किसान भाई हैं साथी का छिड़काव करते हैं, वो ज़रूर बताएंगे कमेंट्स में कि उसका असर कितना होता है, क्योंकि उनका भी अनुभव हमारे लिए, आप लोगों का अनुभव हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट रखता है। तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।